साथियों, आज हमें सवभाग्य मिला है कि हम भगवान राम का भव्यतम मंदीर बनता देख पा रहें और अयोध्या की अगली राम नौमी अगली राम नौमी पर राम लला के मंदिर में गुंजा हर्स्वार पूरे विश्व को हर्शित करने वाला है वो स्वार जो सताब दियों से यहां कहा जाता है भया प्रगेच कृपाला दिन दयाला कौसल्या हितकारी भगवान राम की जन्म भूमी पर बन रहा बन्य मंदीर दिव्य मंदीर सद्यों की प्रतिक्षा के बाद हम भारतियों के धैर्य को मिली विजय का प्रतिक है राम मंदीर में भगवान राम के विराज मान के बस कुछी महिने बचे हैं भगवान स्री राम अबस आने ही वाले हैं और साथियों उस हर्ष की परिकल्पना कीजिए जब सताब्जियों के बाद राम मंदीर में भगवान राम की प्रतिमा बिराजे की राम के आने के उत्सव की शुरुवात तो बिजिया दस्बीशे ही शुरु हो गई थी तुलसे भावा राम चनिज मानस में लिखते हैं सगुन हो ही सुन्दर सकल मनप्रसन सब के प्रभू आगवन जनाओ जनू नगर रम में चहूँ फेर यानि जब बगवान राम का आगवन होने ही वाला था तो पूरी अयोध्या में शुगुन होने वाला था तब सभी का मन प्रसन होने लगा पूरा नगर रमनिक बन गया ऐसे ही शुगुन आज हो रहे हैं आज भारत चंद्रमा पर विजय हुआ है हम दुनिया की तीसरे सबसे बड़ी अर्थ भवस्ता बनने जा रहे हैं हमने कुछ सप्ता पहले ही संसद की नई मारत में प्रवेश किया है नारी शक्ती को प्रतिनी दूते देने के लिए संसद ने नारी शक्ती बंदन अधिनियम पारित किया है भारत आज विश्वकी सबसे बड़ी डेमोक्रासी के सार्थ कि सबसे विश्वस्त्र डेमोक्रासी के रुपते उपर रहा है और दुनिया देख रही हैं कि मदर अब डेमोक्रासी है इन सुख़द छणों के बीच अयोध्या में राम मंदिर में प्रभू स्री राम विराजने जा रहे हैं एक तरह से आजादी के पचरतर साल बाद अब भारत के भाग्यका उदै होने जा रहा है लेकिन यही वो समय भी है जब भारत को पहले से बहुत सतर्क रहना जरूरी है हमें ध्यान रखना है कि आज रावन का दहन बस एक पुतले का दहन न हो यह दहन हो हर उस वृत्विकृती का जिसके कारण समाज का आपसी सवहार्द बिगड़ता है यह दहन हो उन शक्तियों का जो जासिवाद और छेत्रवाद के नाम पर मा भारती को बांटने का प्रयास करते हैं यह दहन हो उन विचार का जिसमें भारत का विकास नहीं स्वार्थ की सिद्धी नहीत है पिजिया दस्वी का पर्व सिर्व रावन पर राम की विजय का पर्व नहीं राष्ट्र की हर बुराई पर राष्ट्र भक्ती की विजय का पर्व बनना चाहिए हमें समाज में बुराईयों के बेदभाव के अंतका संकल्प लेना चाहिए